In the name of Allah, the most gracious and the most merciful, my dear students, good morning to all of you. Hope you are well. Class 8th, subject English, page number 30. प्यारे बच्चों, कल हमने बाकी काम किया तो आज हमें इसका ग्रामर वर्क करना है, जो हमारा लेसन नंबर फोर है, यानी जिसका नाम है for God sake hold thy tongue इसका अब कुछ काम बाकी रहा है ग्रामर वर्क, वो आज हम करने जा रहे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं look at these examples our holiday was too short the time passed very quickly हमारी छुट्टी बहुत छोटी थी टाइम बहुत तेज़ी से गुजर गया। फिर आप इस पेज पे आए, यानी कि पेज थर्टी वन पे आए तो ऊपर देखें आप two people were seriously injured in the accident हादसे में दो अफराद शदीद जख्मी हो गए। क्विकली एंड सीरियसली यहाँ पे देखें आप quickly and seriously are adverbs ये यहाँ पे, जैसे यहाँ पे क्विकली आया उस पेज पे तो यहाँ पे फिर सीरियसली आया तो इनको एडवर्ब्स कहते हैं। Many adverbs are formed from an adjective plus L Y बहुत सारे एडवर्ब कैसे बनते हैं? वो एडजेक्टिव को एल वाई लगाने से बनते हैं। जैसे कि यहाँ पे फिर दिखाया गया है एडजेक्टिव्स ऊपर एडजेक्टिव्स हैं और नीचे इसके एडवर्ब हैं। क्विक एल वाई लगाएँगे इसके साथ तो क्विकली बन गया, ये बन गया एडवर्ब ऊपर एडजेक्टिव है सीरियस एल वाई लगाएँगे, हो गया सीरियसली तो बन गया एडवर्ब केयरफुल यहाँ फिर एल वाई लगाएँगे, हो गया केयरफुली क्वाइट एल वाई लगाएँगे तो बन गया एडवर्ब इसी तरह से हेवी तो एल वाई लगाएँगे हेवीली तो बन गया एडवर्ब बैड ये एडजेक्टिव है एल वाई लगाएँगे तो ये बन गया adverb not all words ending in L Y are adverbs सारे वर्ड जो एल वाई से खत्म हो, वो सारे एडवर्ब्स हैं? नहीं। Some adjectives end in L Y too तो बहुत सारे एडजेक्टिव्स ऐसे हैं कि जो कैस, किस, कहाँ पे खत्म होते हैं? एल वाई से। उनके साथ भी एल वाई लगता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे फ्रेंडली है लाइवली है एल्डरली है लोनली है सिली है लवली है तो ये तो एडजेक्टिव हैं, ये भी एल वाई से खत्म होते हैं। तो सारे एल वाई से खत्म होने वाले जो लफ्ज हैं वर्ड हैं, वो सारे एडवर्ब नहीं होते हैं। नाउ अब क्या करना है? नाउ अब complete each sentence with an adverb अब हर एक सेंटेंस जो नीचे दिया है, वो आप एडवर्ब से उसको क्या करें? कंप्लीट करें।
We don't go out because it was raining heavily. हम बारिश, हम बाहर नहीं जाते क्योंकि तेज बारिश हो रही थी। यहाँ पे हैवी, जैसे हैवी, यहाँ पे एल वाई लगाया हैवीली, तो ये बन गया यहाँ पे एडवर्ब। दूसरा फिर क्या है, आप दूसरा देखें, Our team lost the game because we played very badly. हमारी टीम खेल हार गई क्योंकि हम बहुत बुरी तरह से खेलते थे। तीसरा है फिर यहाँ देखो बैड और बैडली, जब बैड हो गया एडजेक्टिव तो एल वाई लगा, ये बन गया बैडली, तो ये बन गया इस वक्त एडवर्ब। तो सवाल हमें यही कहता है कि आप एडवर्ब से इन खाली जगहों को पूर करें और इस सेंटेंस पूरा करें एडवर्ब लगा के। तीसरा फिर यहाँ पे I had little difficulty finding a place to live, I found a flat easily. मुझे रहने के लिए जगह तलाश करने में थोड़ी दुश्वारी का सामना करके मुझे आसानी से एक फ्लैट मिल गया। फिर चौथा है we had to wait for a long time but we don't complain, we wanted we waited patiently. हमें तवील इंतजार करना पड़ा लेकिन हमने शिकायत नहीं की, हम सब्र के साथ इंतजार करते हैं। पांचवा है फिर यहाँ nobody knew Atif was coming to see us, he arrived unexpectedly. यानी कि कोई नहीं जानता था कि आतिफ हमें देखने के लिए आ रहा है, वो गैर महसूस गैर मुतवक्का तौर पर पहुंचा। अब सिक्स है यहाँ पे सेंटेंस नंबर सिक्स है Zeeshan keeps fit by playing tennis regularly. Zeeshan बाकायदगी से टेनिस खेलकर फिट रहता है। सातवां है यहाँ पे I don't speak Punjabi very well but I can understand it perfectly if spoken dash and dash. मैं बहुत अच्छी तरह से पंजाबी नहीं बोल सकता बोलता लेकिन मैं इसे आहिस्ता आहिस्ता और वाज़ेह तौर पर समझ सकता हूँ। तो इस तरह से प्यारे बच्चों ये जो हमने ये सेंटेंस फिल किए, ये जो खाली जगह हमने फिल की, सेंटेंस हमने पूरे किए, तो ये सारे क्या बन गए इस वक्त एडजेक्टिव, ये एल वाई लगाने से एडजेक्टिव बन गए। अब फिर नीचे यहाँ पे कुछ और काम है थोड़ा सा, put in the correct word, तो इसमें से हमने करेक्ट वर्ड डालना है। यहाँ भी खाली जगह दी गई दी है तो इनमें हमें सही वर्ड डालना है।
Two people two people were seriously injured in the accident. हादसे में दो अफराद बुरी शदीद जख्मी हो गई। सीरियसली ये भी एडवर्ब है। The driver of the car had serious injuries. Car के ड्राइवर को शदीद चोटें आई। कार के ड्राइवर को शदीद चोटें आई। यहाँ पे ये दो वहीं से करके हैं। अब तीसरा हमने करना है three I think you behaved very dash selfishly. यहाँ पे आएगा सेल्फिशली। मेरे ख्याल में आपने बहुत खुदगर्ज सलूक किया। अब चौथा है Razia is Razia is dash upset about losing her job. यहाँ पे ट्राइबल नहीं है, वह यहाँ पे ट्राइबली आएगा। रसिया अपनी मुलाजमत खोने से बहुत परेशान है। और फाइव है there was a dash change in the weather. यहाँ पे सडन भी है तो सडनली भी, यहाँ सडन आएगा। क्या आएगा? सडन आएगा। मौसम में अचानक तब्दीली आ गई। मौसम में अचानक तब्दीली आ गई। तो उसके बाद फिर क्या है, सातवां है Aslam speaks English dash fluent या फ्लुएंट है और फ्लुएंटली। असलम रवानी से इंग्लिश बोलता है। फिर आठवां है Ved sir fell and hurt himself quite. यहाँ बैड भी है, यहाँ बैडली भी है। वेद साहब गिर गया और खुद को बहुत बुरी तरह से चोट पहुंचाया। उसके बाद फिर है नवा Hafeez did not do well at school because he was he was taught dash bad badly. Hafeez school में अच्छा काम नहीं कर सकता था क्योंकि इसे बुरी तरह पढ़ाया जाता था। उसके बाद फिर यहाँ अगला दसवां सेंटेंस है don't go up that ladder it does not look dash safe safely. यहाँ पे सेफ आएगा तो मैंने टिक लगा के रखी है, यहाँ पे सेफ आएगा। इस सीढ़ी तक मत जाओ, ये महफूज नहीं है। तो इस तरह से बच्चों हमारा ये जो लेसन था for God sake hold thy tongue, ये पूरा कंप्लीट हो गया। तो उम्मीद है कि आपने अपनी नोटबुक बनाई होगी, तो अब बनाएं भी। तो इंशाल्लाह अगला फिर हम लेसन कल से नए लेसन शुरू करेंगे। तब तक आप अपने घरों में बने रहें, समाजी दूरी बनाए रखें। जब तक के लिए खुदा हाफिज़।